हेलो स्टूडेंट, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel mindsofttechno में। फाइनली स्टूडेंट, इग्नू ने अपने जून 2024 टर्म एग्जाम को लेकर Examination form जारी कर दिया है। एक बड़ी अपडेट के साथ में इग्नू ने आज यानी कि 1 मार्च 2024 को जून 2024 टर्म एग्जाम का एग्जाम फॉर्म जारी किया है। वेल, आज की इस वीडियो में इस पर हम बात करने वाले हैं, साथ ही साथ हम बात करेंगे इस बार जून 2024 टर्म एग्जाम की Eligibility क्राइटेरिया के बारे में, साथ ही साथ हम बात करेंगे Fees के बारे में और हम बात करने वाले हैं Last Date के बारे में। काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी आप सभी इग्नू के स्टूडेंट्स के लिए जो जून 2024 टर्म एग्जाम में अपेयर होने वाले हैं, साथ ही साथ ऐसे स्टूडेंट जिन्होंने इग्नू के अंदर जुलाई 2023 सेशन या फिर जनवरी 2024 सेशन के अंदर न्यू एडमिशन लिया है। आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है, सो वीडियो एंड तक जरूर से देखें। साथ ही चैनल पहली बार आई हो, मेक श्योर आप चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाने तक लेटेस्ट अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। आई स्टूडेंट बात करते हैं एक एक करके सभी पॉइंट्स पर। देखिए, जैसे कि आप देख सकते हैं अलर्ट सेक्शन में इग्नू की वेबसाइट पर link for online submission of examination form for June 2024 term exam for ODL and IOP यानी कि online programme students examination form आ चुका है, जिस पे क्लिक करके आप इस वाले पोर्टल पे आ जाएंगे। अब यहाँ से सबसे महत्वपूर्ण बात जो स्टार्ट होती है वो है कि कौन-कौन आप में से ऐसे स्टूडेंट हैं जो इस बार के एग्जामिनेशन में अपेयर हो सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। आइए बात करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये Examination form किसके लिए है? जून 2024 टर्म एग्जाम के लिए। पहली condition, all the course registered for first year, re registered for second year या third year in July 2023 session under graduate and post graduate, यानी कि अगर आप मास्टर डिग्री या बैचलर डिग्री के स्टूडेंट हो, फर्स्ट ईयर में एडमिशन लियो, री रजिस्टर्ड किए हो सेकेंड ईयर या थर्ड ईयर का, और अगर मास्टर डिग्री हो तो फाइनल ईयर जिसे हम सेकेंड ईयर कहते हैं, आपका जुलाई 2023 में हुआ है, तो आप लोग एलिजिबल हैं जून 2024 के टर्म एग्जाम में अपेयर होने के लिए। इसके अलावा वो सभी डिप्लोमा प्रोग्राम के स्टूडेंट जिनका डिप्लोमा प्रोग्राम है और एडमिशन हुआ है जुलाई 2023 सेशन के अंदर, तो आप लोग भी एलिजिबल हैं जून 2024 के टर्म एग्जाम में अपेयर होने के लिए। इसके बाद में थर्ड पॉइंट उन स्टूडेंट के लिए है जिनका एडमिशन जनवरी 2024 सेशन के अंदर किसी भी सर्टिफिकेट प्रोग्राम, पीजी सर्टिफिकेट प्रोग्राम या फिर सेमेस्टर बेस्ड प्रोग्राम के अंदर हुआ है, तो आप लोग भी एलिजिबल हैं जून 2024 के टर्म एग्जाम में अपेयर होने के लिए। इसके साथ ही वो सभी स्टूडेंट जिनकी बैकलॉग है प्रीवियस किसी भी एग्जाम में, तो आप लोग भी एलिजिबल हैं इस एग्जामिनेशन में अपने बैकलॉग को क्लियर करने के लिए, यानी कि उन एग्जाम्स को आप दे सकते हैं। इसके अलावा कुछ और महत्वपूर्ण पॉइंट हैं जो आपको समझने हैं। और नेक्स्ट पॉइंट पे बात करें, the student who have appeared in December 2023 term examination for previous semester year course but their result not declare, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
आपको बता दें कि इग्नू ने रिजल्ट भी जारी किए हैं दिसंबर 2023 टर्म एग्जाम के, बट फिर भी काफ़ी स्टूडेंट का जो रिजल्ट है अभी भी रिलीज़ नहीं हुआ है। तो यहाँ पे इग्नू ने क्लियर आउट किया है कि भाई देखो, अगर आपका रिजल्ट नहीं आया है on the date of filling of examination form may be add such courses later on after declaration of result. मतलब अगर आप लोग एग्जाम फॉर्म फिल कर रहे हो अपने नए कोर्सेज के लिए तो आप उन्हें कर दो, बाद में आप उन कोर्सेज को ऐड कर पाएंगे लेटर ऑन जब आपका रिजल्ट आ जाता है। अगर आपका नॉट कंप्लीटेड होता है तो आप उन कोर्सेज के लिए अप्लाई कर पाएंगे, अगर आप पास हो जाते हैं तो आप अप्लाई नहीं कर पाएंगे और करना भी नहीं है। ओके, तो आप इसके अकॉर्डिंग चलेंगे। और यहाँ पे एक और बात यह है कि पार्ट्स में फॉर्म फिल कर सकते हैं, जैसे आपने कुछ कोर्सेज की किया, फिर बाद में कुछ कोर्सेज जो रिमेनिंग रह गए उनके लिए भी आप बाद में कर पाएंगे, तो ऐसा इशू नहीं है। अब हम सिंपली अपने फॉर्म के ऊपर आते हैं, क्या क्या इंस्ट्रक्शन यहाँ पे दिए गए हैं। इस बार के जो एग्जामिनेशन है, गाइडलाइंस एंड इंस्ट्रक्शंस की बात करें आपके ऑनलाइन एग्जामिनेशन फॉर्म की ओडीएल और ऑनलाइन प्रोग्राम के लिए, देखिए पेन एंड पेपर मोड रहने वाला है एंड सीबीटी भी रहेगा, यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट भी आपके रहेंगे। बट यहाँ पे जो ओडीएल प्रोग्राम के स्टूडेंट उनके होंगे पेन एंड पेपर मोड, और वहीं जो ऑनलाइन प्रोग्राम के स्टूडेंट है उनकी है सीबीटी मोड। और जो एक्चुअल आपके पेपर रहेगा ना उसकी डिटेल आपके पेपर के टाइम पे और रिलीज़ की जाएंगी, उसके अकॉर्डिंग आप देख पाएंगे। अब यहाँ पे कुछ और महत्वपूर्ण पॉइंट है जो आपको बेहद अच्छे से समझने हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आपके एग्जाम जो है जून 2024 के टर्म एग्जाम जो कि pen and paper type and CBT mode में रहने वाले हैं, वो एक जून 2024 से स्टार्ट होने जा रहे हैं, जिसकी डेट शीट ऑलरेडी हमने आपके साथ में शेयर की है। अगर आपने नहीं देखी है तो प्रीवियस वीडियो में आप देख लें, आपको क्लियर आउट हो जाएगा। इसके अलावा अभी भी कई सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिनको डाउट होगा कि यार हम एग्जाम के लिए एलिजिबल हैं या नहीं, तो इस वीडियो को देख सकते हैं जिसमें मैंने कंप्लीट डिटेल में बात की है। इसके अलावा एक वीडियो में जून 2024 टर्म एग्जाम की कंप्लीट विषय में बात की गई, इसे आप देख सकते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी। अब हम वापस से टॉपिक पे आते हैं। इसके अलावा यहाँ पे कुछ और महत्वपूर्ण पॉइंट्स हैं, जैसे from January 2023 session admission cycle onward the university has implement the project evaluation fees and practical fees for having project and practical component. तो इसमें भाई काफ़ी सारे जो पहले Fees नहीं लगती थी प्रैक्टिकल्स के लिए, उनकी भी अब इस बार देनी पड़ेगी। तो आप देख लेना आपकी कोर्सेज के लिए क्या है। देखिए बीएससी जी के रिगार्डिंग मैंने भी चेक किया तो कई जो कॉलेजेस हैं उन्होंने ना Fees जारी की है, उन्होंने कहा है कि आपको Fees सबमिट करनी पड़ेगी, या फिर उसमें जो नोटिफिकेशन जारी हुआ है तो उसमें क्लियरली मेंशन है कि आपकी Fees सबमिट, जो Fees स्लिप है वो आपको शो करनी होगी प्रैक्टिकल की, तभी आप अप्लाई कर पाएंगे। तो ऐसा भी कुछ कॉलेजेस ने निकाला है, बट इग्नू की ओर से बीएससी जी के प्रैक्टिकल की Fees को लेकर अभी क्लियर कट नहीं है, तो आपको पे नहीं करनी है। इनफैक्ट एग्जामिनेशन फॉर्म तो फिल नहीं करना आपको लैब कोर्सेज का बीएससी जी के स्टूडेंट के लिए, बाकी को फिल करना होगा। इसके बाद में अब बात आती है एग्जामिनेशन फॉर्म की Fees के बारे में।
एग्ज़ाम Fees की बात करें तो आपकी जो 1 मार्च 2024 से लेकर 31 मार्च 2024 तक रहने वाली है वो Fees रहेगी 200 रुपीज़ पर कोर्स, जिसमें theory courses, practical and lab courses की बात की जा रही है। बट यहाँ पे कुछ चीज़ें हैं जो आपको समझनी है। अब वो क्या है वो आइए बात करते हैं। देखिए, एग्जामिनेशन Fees की बात करें, जो थ्योरी कोर्सेज हैं उनकी रहेगी 200 रुपीज़ पर कोर्स। इसके अलावा जो प्रैक्टिकल कोर्सेज हैं उनकी Fees अलग है। अगर आपका कोर्स अप टू 4 क्रेडिट का तो 300 रुपीज़ आपको पे करने होंगे, और वहीं अबव 4 क्रेडिट है तो आपको 500 रुपीज़ पे करनी होगी Fees. प्रोजेक्ट के लिए भी सेम है, up to 4 credit 300 and above 4 credit 500 पर सब्जेक्ट। इसके अलावा अगर आप Last Date के बाद में बात करते हैं, मतलब जो आपकी without late fees last date है वो 31 मार्च है, वहीं 1 अप्रैल से 30 अप्रैल के बीच में अगर आप अप्लाई करते हैं तो आपको लेट Fees देनी होगी ग्यारह सौ रुपये। और जो आपके कोर्सेज की Fees है वो अलग है, ग्यारह सौ रुपये लेट Fees आपको इंक्लूडिंग देनी पड़ेगी अगर आप Last Date यानी कि 1 अप्रैल से 30 अप्रैल के बीच में फिल करते हैं। नेक्स्ट बात पे आते हैं जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इस बार के इंस्ट्रक्शन में काफ़ी बदलाव हैं जो आपको बेहद अच्छे से समझने होंगे। देखिए, पहली कंडीशन बहुत सिंपल है, हर बार की तरह सेम है कि आपका रजिस्ट्रेशन वैलिड होना चाहिए, एलिजिबल हो आप, जो प्रीवियसली हमने बात की। इसके अलावा आपका जो कोर्स है, जो मिनिमम टाइम पीरियड है वो कंप्लीट हो गया हो और आपने सभी कोर्सेज के असाइनमेंट कंप्लीट कर दिए हो, सबमिट कर दिए हो, ठीक है। इसके अलावा आपका जो प्रोग्राम है वो वैलिडिटी कंफर्म होनी चाहिए। इसके बाद बात करें कि आप eligible courses for which term exam have not been successfully completed और not appeared so far, तो आप अप्लाई कर पाएंगे अगर आपके ऐसा नहीं है, ऐसा है तो मतलब पहले कोर्स कंप्लीट नहीं हुए तो। इसके बाद में कुछ और महत्वपूर्ण पॉइंट है, ABC ID, ये बहुत महत्वपूर्ण है। इस बार के लिए कंपलसरी कर दिया है कि भाई आपको ABC अकाउंट बनाना पड़ेगा। अब इसको लेकर आपके माइंड में कई सारे सवाल हो सकते हैं, तो इन सभी का आंसर आपको हमारी प्रीवियस वीडियो में मिल जाएगा। बाकी ये नोटिफिकेशन इग्नू ने जारी किया है, इसका मैं पीडीएफ आपके साथ में टेलीग्राम पे दे दूंगा, आपको इसे देखने की जरूरत नहीं है क्योंकि ज़्यादा कंफ्यूज नहीं होना है। आपके लिए मैंने प्रॉपर वीडियो बनाई है जिसमें बताया है कि ABC अकाउंट कैसे आपको क्रिएट करना है। आपको डिस्क्रिप्शन वीडियो प्रोवाइड कर दूंगा जिसमें ABC अकाउंट के बारे में डिटेल में बात की गई है, उसे आप ऐसे डेट देख लेना और फॉलोअप करना, उसकी मदद से आप अपने एग्जामिनेशन फॉर्म को फिल कर पाएंगे। ओके, लिंक मैं प्रोवाइड कर दूंगा जिससे आपको कोई भी परेशानी ना फेस करनी पड़े। आइए टॉपिक पे वापस से आते हैं। तो ये चीज़ें हैं जो आपको फॉलोअप करनी है। बाकी ये पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा। ABC अकाउंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है बिकॉज ये आपको डिजी लॉकर से कनेक्ट कर देगा, आपकी एक स्पेसिफिक आईडी बन जाती है। अब कुछ कंडीशन सेम है, इसमें कुछ बदलाव नहीं है, आपका कोर्स टाइम पीरियड ना हो, मिनिमम टाइम पीरियड कंप्लीट हो गया हो, असाइनमेंट आपने सबमिट कर दिया हो। हॉल टिकट के बारे में बात यह है कि आपकी हॉल टिकट की जानकारी एग्जामिनेशन से 1 वीक पहले जारी होती है और फाइनल डेट शीट भी उसी प्रकार से रहती है। तो इसमें कंफर्म आपको कंफ्यूज नहीं होना है, सॉरी, ठीक है। आप अपने एग्जाम फॉर्म को फिल करें जो भी कोर्सेज आपके हैं और अपने एग्जाम्स की तैयारी स्टार्ट कर दें।
तो ये इस बार का कुछ एग्ज़ाम फॉर्म है और टेंटेटिव शेड्यूल भी आ चुका है आपके एग्जामिनेशन सेंटर्स का, इसे आप यहाँ पे देख सकते हैं। जो भी आपका आपको डिवीज़न में चेक करना है, जैसे दिल्ली एनसीआर, तो यहाँ पे तीन लेटर आपको फिल करने हैं, जैसे डीईएल एंड सबमिट कर देंगे। आपके जितने भी दिल्ली के अंदर सेंटर्स हैं वो यहाँ पे शो हो जाएंगे। अभी भी बहुत सारे सेंटर आने बाकी हैं, लिस्ट में ऐड होने बाकी हैं, तो वेट कर लें। अगर आपके नियर भी सेंटर नहीं आया तो वेट करिए, कुछ टाइम में वो भी ऐड हो जाएंगे, फिर आप आने वाले टाइम में उन्हें भी फिल कर पाएंगे। तो स्टूडेंट, ये थी जून 2024 टर्म एग्जाम के एग्जाम फॉर्म की वीडियो। इस वीडियो में हमने बात की Eligibility, exam form, fees और Last Date के बारे में, साथ ही साथ एग्ज़ाम के जो टेंटेटिव सेंटर्स हैं उनके बारे में। होप कि आपको सारे ही पॉइंट इससे रिलेटेड क्लियर आउट होंगे। वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दें सभी स्टूडेंट के साथ में, ताकि उनको भी अपडेट मिल जाए। और आने वाली सभी अपडेट्स के लिए आप चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें। और अगर आप सोशल मीडिया फॉलो करते हैं जैसे इंस्टाग्राम, ट्विटर, फेसबुक, वहाँ पर भी फॉलो कर लें, वहाँ भी आपको अपडेट्स मिलती रहेंगी। इस वीडियो में इतना ही, पसंद आई तो लाइक एंड शेयर करें। मिलते हैं एक और अपडेट में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाय दोस्तों।